Hello dear students, welcome to Magnet Brains. I am Saalik your maths educator और आज बात होगी भाई Cube Roots की। जी हाँ स्टूडेंट्स, बहुत शानदार ये कॉन्सेप्ट आपको मैंने पिछली वाली वीडियो में एक्सरसाइज वन कराई थी और वो एक्सरसाइज डिपेंड थी भाई cubes पर। किस पर डिपेंड थी बच्चा? Cubes पर। अब जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है एक्सरसाइज टू, वो डिपेंड होने वाली है Cube Roots पर। तो आज इस क्लास में हम बात करेंगे Cube Roots की, मास्टरी हो जाएगी Cube Roots पर। तो Cube Roots बहुत ज़्यादा काम आते हैं, आगे अलग-अलग सब्जेक्ट्स में भी काम आएंगे, आगे आने वाली क्लासेस में भी बहुत ज़्यादा काम आएंगे। जी हाँ स्टूडेंट्स, तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, क्लास 8 मैथ्स का ये शानदार chapter cubes and cube roots. दो ही टॉपिक है इसके अंदर, एक cubes एक Cube Roots. क्यूब रू-, cubes मैंने पढ़ा दिया है, उस पर एक्सरसाइज भी हो गई है। आज होगा भाई Cube Roots और फिर होगी इसकी एक्सरसाइज। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। क्लास स्टार्ट करने से पहले let me tell you about Magnet Brains. Magnet Brains अकेला इकलौता सा प्लेटफॉर्म जो प्रोवाइड कर रहा है हाई क्वालिटी एजुकेशन। यहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक सभी क्लासेस के सभी सब्जेक्ट कोर्सेज सेट मिल जाते हैं बिल्कुल फ्री में। हर कोर्स सेट में आपको मिलता है conceptual videos, NCERT questions, daily practice problems, most important questions, multiple choice questions और आपको मिलते हैं लाइव सेशंस बिल्कुल फ्री में। ये सब कुछ अवेलेबल है student, CBSE board Hindi medium, CBSE board English medium, UP board, Bihar board, MP board के लिए सब कुछ मिलता है बॉस फ्री ऑफ कॉस्ट में हमारे तीनों प्लेटफॉर्म पर, हमारी वेबसाइट पर, हमारी ऐप पर और हमारे यूट्यूब के चैनल पर। वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com, link description में है नोट्स का, क्लिक करिए, पहुंच जाइए वेबसाइट पर, ग्रैब कर लीजिएगा नोट्स। शानदार नोट्स आपका वेट कर रहे हैं। तो शुरू करते हैं class 8 maths cubes and cube roots. Okay students, का ये टॉपिक Cube Roots, तो ये देखिएगा। बट स्टार्ट करने से पहले जल्दी से एक आपसे रिक्वेस्ट है, वो रिक्वेस्ट क्या है, लाइक कर दो वीडियो को quickly, please like the video and share the video students. And if you are new, not yet subscribe, please subscribe the channel ASAP as soon as possible. चलिए भाई, यही एक स्लाइड होने वाली है और सारा खेल इस पे ही डिपेंड है। Cube Roots, बात हो रही है Cube Roots की। Cube root is a inverse operation of finding cubes. Inverse मतलब उल्टा, inverse operation of finding cubes. जी हाँ, it is denoted by like this. देखिए ये होता है under root, right, under root, और यहाँ पर अगर टू लिखा हुआ हो तो वो स्क्वायर रूट, लेकिन स्क्वायर रूट में ये टू अंडरस्टूड होता है। लेकिन अगर यहाँ पर छोटा सा थ्री लिखा जाए तो ये हो जाएगा Cube रूट। मैंने आपको समझाया था under root, suppose that under root x है ये, तो आपको मैंने पहले बताया था अंडर रूट एक्स का मतलब होता है एक्स की पावर वन अपॉइंट टू, क्योंकि यहाँ पर टू छुपा हुआ होता है छोटा था, जो कि अंडरस्टूड है। लेकिन क्यूब रूट अगर होगा तो यहाँ पर छुपा हुआ होगा छोटा सा थ्री और ये हो जाएगा एक्स की पावर वन अपॉन थ्री, राइट, एक्स की पावर वन अपॉन थ्री। बात समझ में आ रही है? जी हाँ सर। तो देखिए ध्यान से, यह है क्यूब रूट का symbol, this is symbol of cube root. Two की पावर थ्री का मतलब टू की मल्टीप्लाई टू से तीन बार, two into two into two, two to the four to the eight, two की पावर थ्री एट। बात समझ में आई? अब ध्यान से देखिए, टू टू का क्यूब, टू का क्यूब एट, राइट, टू का क्यूब एट, तो क्या लिखा हुआ है, इनवर्स ऑपरेशन, तो एट का क्यूब रूट टू, टू का क्यूब एट, तो एट का क्यूब रूट टू। देखिए टू का क्यूब एट, तो एट का क्यूब रूट टू, टू का क्यूब रूट एट, एट का क्यूब रूट टू। बात समझ में आ रही है? ये देख लीजिएगा क्यूब रूट एट, ये सिंबल है क्यूब रूट का, cube root eight equal to two, two cube equal to eight. I hope आपको ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई है। अब ये देखिए आप, वन का क्यूब वन, टू का क्यूब एट, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, फोर का क्यूब सिक्सटी फोर, फाइव का क्यूब वन ट्वेंटी फाइव। आपको क्यूब निकालना मैंने बहुत अच्छे से बताया था। टू का क्यूब मतलब two into two into two, three का क्यूब मतलब three into three into three, four का क्यूब मतलब four into four into four and so on. अब आप ध्यान से देखिए, टू का क्यूब एट तो क्यूब रूट एट टू, थ्री का cube twenty seven, cube root twenty seven three, four का cube sixty four, cube root sixty four four, five का क्यूब वन ट्वेंटी फाइव तो क्यूब रूट वन ट्वेंटी फाइव फाइव। बात समझ में आई? अब क्यूब रूट फाइंड कैसे करते हैं? क्यूब निकालना तो बड़ा आसान है, आप बस नंबर की मल्टीप्लाई नंबर से तीन बार कर दो, कोई भी नंबर है, चाहे चाहे कोई भी नंबर हो। सेवन का क्यूब अगर आपको निकालना है तो it means multiply seven by seven three times, right? Seven seven ज़ा forty nine, forty nine into seven, ये आ गया seven cube. Seven nine sixty three, six carry, seven four twenty four, seven four twenty eight, twenty four और सिक्स थर्टी फोर, राइट? ये आ गया सेवन का क्यूब। तो क्यूब निकालना बड़ा आसान है, नंबर की मल्टीप्लाई नंबर से तीन बार कर दीजिएगा, आ जाएगा क्यूब। लेकिन क्यूब रूट कैसे निकालें? तो स्टूडेंट्स आप इसका एक बार बेहतरीन सा स्क्रीनशॉट ले लें। क्यूब रूट आपकी समझ में आ गया होगा, क्या होता है समझ में आ गया है, समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक कर दें क्विकली। अब कैसे निकालते हैं उसकी बात कर लेते हैं, बहुत छोटी सी वीडियो होने वाली है, छोटा सा ही ये चैप्टर है। अब बात करेंगे कैसे फाइंड करें। ओके स्टूडेंट्स, तो इसको आप जल्दी से नोट कर लें, इसके बाद बात कर लेते हैं कैसे फाइंड करना है cube roots. All right, note it down quickly. चलिए सर, तो बात करते हैं how to find cube roots की। ये देखिएगा, finding cube roots by prime factorization method. हमारे पास एक ही मेथड है और उस मेथड का नाम है prime factorization method. Square root आपसे निकालना आता है प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से। कैसे सर? आपको पता है दो का एक बाहर निकल के आता है स्क्वायर रूट से, लेकिन यहाँ पर क्यूब है तो तीन का एक बाहर निकल के आएगा, अंडर रूट से तीन का एक बाहर निकल के आएगा। चलिए देखते हैं कैसे कैसे काम करता है ये। स्टेप वन, सबसे पहले आप क्या करेंगे, resolve the given numbers as a product of prime factors. Resolve the given number as a product of prime factors. जैसे कि आपके पास एग्जाम्पल के लिए, एग्जाम्पल के लिए है 216, तो 216 का सबसे पहले आप प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। प्राइम फैक्टराइजेशन आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था, पिछली वीडियो में भी बताया था। Prime factorization smallest prime number से आप डिवाइड करेंगे, तो करते हैं 2 से डिवाइड, तो ये हो गया 108। स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर 2, 2 से फिर डिवाइड हो जाएगा ये 54। स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर 2, 2 से फिर डिवाइड हो जाएगा ये 27। अब 27 2 से डिवाइड नहीं होगा तो क्या करेंगे, 2 के बाद नेक्स्ट प्राइम नंबर से चेक करेंगे जो कि है 3। 3 से ये डिवाइड हो जाएगा, 3 नाइन ज़ा 27, 3 थ्री ज़ा 9 एंड 3 वन ज़ा 3। All right, I hope you understood this very well. तो 216 can be written as 2 into 2 into 2 into 3 into 3 into 3, 2 into 2 into 2, 3 into 3 into 3, 2 का क्यूब, 3 का cube, right. Resolve the given numbers as product of prime factors, हमने यही किया। Group the, group them in triplets, group them in triplets मतलब तीन तीन के ग्रुप बनाने हैं आपको, तीन तीन के ग्रुप बनाने हैं, राइट। वहां पर पेयर बनते हैं, यहाँ पर तीन तीन के ग्रुप बनेंगे। तो 2 का क्यूब, 3 का क्यूब। अब देखिए ध्यान से, 2 का क्यूब, 3 का क्यूब, तो ये कितना हो गया 2 इंटू थ्री पूरे का क्यूब, 2 इंटू थ्री कितना हो गया 6, मतलब 6 का क्यूब। इसका मतलब ये हो गया Cube Roots 6। 3 का एक बाहर निकल के आ जाता है, 3 का एक बाहर निकल के आ जाता है, या तो आप ऐसे देख लीजिएगा या फिर आप ऐसे देख लीजिएगा। 3 का एक बाहर निकल के कैसे आएगा, ये देखिए ऐसा आएगा, 3 2 2 3 टाइम्स था तो एक बाहर निकल के आया, 3 3 टाइम्स था एक बाहर निकल के आया, 2 3 6 is the answer. I hope you understood this very well. देखिए, choose only one prime factor from each group, her group से आपको एक चूज करना है। 2 क्यूब था तो खाली 2 चूज किया, 3 क्यूब था 3 चूज किया, right. Multiply chosen prime factor, जो आपने जो आपने प्राइम फैक्टर चूज किए उनकी कर दो आप मल्टीप्लाई, जो आपने प्राइम फैक्टर चूज किए उसकी कर दो आप मल्टीप्लाई। देखिए आपको मैं और, और अच्छे से समझा, समझाना देता हूँ ये, देखिए ध्यान से। सपोज that यही नंबर लेते हैं, ये वाला नंबर लेते हैं जो अभी लिया गया है 216, 216 लिया गया है ना। देखिए और डिटेल में समझिए और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। 216, 216 ये हम फाइंड कर रहे हैं क्यूब रूट, राइट। तो ये ब्रैकेट बाहर छोटा सा 3। अब आप कुछ नहीं करना, आप बस ध्यान से देखते जाइए, ये एज इट इज, ये एज इट इज। 216, 216 को लिखा गया 2 इंटू टू इंटू टू और 3 into 3, 3 into 3 into 3, 2 into 2 into 2 और 3 इंटू 3 इंटू 3 लिखा गया। और ये एज इट इज, ये as it is, 2 into two into two का मतलब 2 cube, 3 into 3 into 3 का मतलब 3 क्यूब, राइट, 2 क्यूब और 3 क्यूब। अब देखिए ध्यान से, आपसे क्या गया, क्या कहा गया, 2 का एक बाहर ले लो, 2 का एक बाहर ले लो, रूट को खत्म करो। देखो ध्यान से समझो, आपसे कहा गया 2 का एक बाहर ले लो और रूट को खत्म करो, 2 का एक बाहर ले लो और ये रूट को खत्म करो, ये आ गया आपका आंसर 6। लेकिन इसके पीछे की मैथ्स क्या है वो भी देख लो। अभी तो आपको एक बात बताई, आपने वो फॉलो की, इसके पीछे का मैथ्स क्या है वो भी आपको देखना है। देखिए ध्यान से, इसके पीछे का मैथ्स क्या है, अपना यहां तक समझ में आया, टू का क्यूब इंटू थ्री का क्यूब, ये एज इट इज, राइट, ये एज इट इज, ये हो गया टू इंटू थ्री का क्यूब, ये एज इट इज, ये हो गया सिक्स का क्यूब, राइट। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। अब मैंने आपको बताया था अंडर रूट एक्स का मतलब होता है एक्स की पावर वन अपॉइंट टू, तो क्यूब रूट का मतलब होगा एक्स की पावर वन बाई थ्री। तो ये क्यूब रूट का मतलब होगा सिक्स क्यूब तो एज इट इज है, इस पूरे के ऊपर क्यूब रूट लगा हुआ है तो इसकी पावर वन अपॉन थ्री। अब पावर ऑफ पावर होता है तो पावर की पावर से हो जाती है मल्टीप्लाई, और आप ध्यान से देखें ये थ्री थ्री हो गया कैंसिल, ये आ गया आपका answer six, right. I hope you understood this very well. आ गया समझ में? तो स्टूडेंट्स इसके पीछे की मैथ समझ में आई। हम ऐसे भी कर सकते हैं, हम ऐसे भी कर सकते हैं, ये थोड़ा लेंदी लगेगा, हम ऐसे करेंगे जैसे स्टेप बाय स्टेप लिखा हुआ था। तो सबसे पहले आप इसको एक बढ़िया सा यहाँ पर इसको नोट करें। सबसे पहले आप इसको एक अच्छा सा यहाँ पर नोट करें, बहुत सिंपल सा है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप एक्सप्रेस करेंगे product of its prime factors. कोई भी नंबर का आपको क्यूब रूट निकालना है तो उसको आप एक्सप्रेस करेंगे product as a prime factors. उसके बाद स्टूडेंट्स तीन तीन के ग्रुप बनाएंगे, स्टेप वन, स्टेप टू, राइट। फिर choose only one prime factor from each group, choose only one prime factor from each group. दो का ग्रुप एक निकाला, तीन का ग्रुप एक निकाला, स्टेप थ्री। उसके बाद करना है आपको multiply, multiply the chosen prime factors. आपने टू चूज किया और थ्री चूज किया, मल्टीप्लाई, स्टेप फोर, ये आ गया भाई आपका आंसर। ठीक है, अभी हम क्वेश्चंस करने वाले हैं इसके, आप इसको नोट करिए, इसके बाद हम कुछ क्वेश्चंस करते हैं और क्यूब रूट पर हो गई है मास्टरी। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे एक्सरसाइज जो बहुत ज़्यादा आसान होने वाली है, बहुत ज़्यादा आसान होने वाली है। ओके स्टूडेंट्स, तो आप इसको नोट कर लें क्विकली। आ गया समझ? I hope you understood this very well. चलिए भाई बढ़ते हैं आगे और देखते हैं नेक्स्ट, बढ़ते हैं आगे और देखते हैं नेक्स्ट किड्स। चलिए कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं जल्दी से। अब करते हैं कुछ क्वेश्चंस। ये देखिए, ये रहे कुछ क्वेश्चंस, फोर पार्ट्स हैं, करेंगे सर। देखिए, find the cube root of each of the following number by prime factorization method. हमें मेथड ये आता है, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, उससे ही करेंगे। सिक्सटी फोर, राइट। सबसे पहले क्या करेंगे sir, prime factorization, smallest prime number से डिवाइड। ये आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से आता है। तो ये हो गया sir sixty four written as two into two into two, two into two into two, two into two into two, right.
Two into two into two. Any problem? No problem at all. Two की power three, group of three, group of three अपने को लेना है। टू की पावर थ्री, टू की power three, sixty four written as two की पावर थ्री इंटू टू की पावर थ्री। बात समझ में आ रही है? आई होप आपको ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ रही है। अब आपको फाइंड करना है सर क्यूब रूट। तो क्यूब रूट, क्यूब रूट का मतलब छोटा सा थ्री सिंबल, राइट? ये है रूट का सिंबल सिक्सटी फोर। क्या बताया गया आपको? आपसे कहा गया कि भाई प्राइम फैक्टराइजेशन करो, तीन तीन का ग्रुप बनाओ और एक एक बाहर निकाल लो। तो टू की पावर थ्री में से एक बाहर निकालोगे तो ये निकलेगा टू, टू की पावर थ्री में से एक बाहर निकालोगे ये निकलेगा टू, टू टू ज़ा फोर। ये आ गया आपका आंसर, राइट? ये आ गया आपका answer under root cube root sixty four equal to four. ठीक, आप ऐसे भी लिख सकते हो cube root of sixty four is four, cube root of sixty four is four, ऐसे भी आप लिख सकते हो, no problem at all. Hence cube root of sixty four is four. Any problem? No problem at all. सारे क्वेश्चंस ऐसे ही होंगे। जी हाँ स्टूडेंट्स, मुझे पता है आप लोग बहुत इजीली इन क्वेश्चंस को कर रहे हैं, कर लेंगे बड़े आराम से। तो second part, third part, fourth part भी हम करेंगे जल्दी से। जैसे ये किया है वैसे ही हम सारे पार्ट करने वाले हैं। आप जल्दी से इसका नोट कर लो, इसको आप बेहतरीन से नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो और बाकी भी ट्राई करना। अगर आप बाकी का आंसर जानते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना students. Take a screenshot. All right, okay students, तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट पार्ट ये रहा भाई स्क्रीन पर फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। चलिए भाई सेकंड पार्ट फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, इसका क्यूब रूट फाइंड करना है। सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन, सबसे पहले क्या करेंगे, prime factorization two, two hundred fifty six, two से हो जाएगा डिवाइड वन हंड्रेड ट्वेंटी एट, टू से हो जाएगा डिवाइड सिक्सटी फोर, टू से हो जाएगा डिवाइड थर्टी टू, टू से हो जाएगा डिवाइड सिक्सटीन, टू से हो जाएगा डिवाइड एट, टू से हो जाएगा डिवाइड फोर, टू से हो जाएगा डिवाइड टू और टू से हो जाएगा डिवाइड वन। बहुत बढ़िया। तो here five hundred twelve can be written as two into two into two into two into two. How many twos? Let me count.
How many twos? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. क्या करेंगे आप? ग्रुप बनाएंगे भाई तीन तीन के, 1 group, 2 group and this third group. All right, 2 का क्यूब, 2 का क्यूब एंड 2 का क्यूब। ये हो गया भाई 512 का prime factorization. Now we have expressed this 512 as product of its prime factors, right? Power of the product of prime factors. All right, चलिए सर, तो अब इसको हम क्या लिखेंगे? Therefore cube root 512 group 3 का एक, 3 का एक, 3 का एक और अगला स्टेप फोर्थ स्टेप इन सबकी multiply, 2 to the 4, 2 to the 4 to the 8। ये आ गया आपका आंसर। हम लिख सकते हैं hence cube root of, hence cube root of 512 is 8। All right, अब स्टूडेंट्स एक बात समझिए, आपको पिछली वाली वीडियो में, पिछले से पिछली वाली वीडियो में कुछ प्रॉपर्टी समझाई गई थी। क्या समझाया था आपको? समझाया था अगर यूनिट डिजिट 4 है तो किसका क्यूब रूट होगा ये 4 का, राइट राइट। और 4 का क्यूब का जो आंसर आएगा उसकी यूनिट डिजिट 4 होगी। क्लियर? देखो ये 2 है तो किसका क्यूब रूट होगा ये, वंस प्लेस इसकी 8 होगी, तो देखिए 8 2 8 ऐसे बताया गया था, 3 7 ऐसे बताया गया था, राइट। तो इन सब के, इन चारों के अलावा जो लास्ट डिजिट होगी उसके क्यूब की लास्ट डिजिट वही होगी, राइट। क्लियर है? तो देखिएगा आप यहाँ पर 2 था तो आंसर तो 8 से आना ही था। क्लियर है? I hope you understood this very well. Second part हो गया है, थर्ड पार्ट फोर्थ पार्ट भी करते हैं, आप इसको नोट कर लें जल्दी से, बिल्कुल ऐसे ही होने वाला है। आई होप आप खुद से भी कर सकते हैं, तो एक बार ट्राई करिएगा, खुद से करने की ट्राई करिएगा स्टूडेंट्स, और मुझे बताइएगा, खुद से ट्राई करिएगा, बहुत ईजी है, बहुत ईजिली आप आंसर दे सकते हैं, बहुत ईजिली आप आंसर दे सकते हैं प्यारे बच्चों, क्योंकि शॉर्ट ट्रिक से भी हो जाएगा आपको। चलो मैं थर्ड पार्ट शॉर्ट ट्रिक से भी कराऊंगा और डायरेक्ट भी कराऊंगा। पहले डायरेक्ट देख लेते हैं, पहले डायरेक्ट देख लेते हैं बच्चों। थर्ड पार्ट 27000, सबसे पहले डायरेक्ट प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से करते हैं। पहले लिखा हुआ है यही, डायरेक्ट भी मैं आपको करा दूंगा, नो नो नीड टू वरी। लेकिन अगर लिखा हुआ ऐसे तो आपको ऐसे ही करना है। चलो लास्ट में 0 है, 2 से डिवाइड हो जाएगा, 2 1 ज़ा 2, 2 3 ज़ा 6, 2 1 ज़ा 2, 2 3 ज़ा 6, 2 5 ज़ा 10, 0 0, राइट। 13,500, 2 6 ज़ा 12, 2 6 ज़ा 12, 1 5 2 7 ज़ा 14, 1 0 टेन, टू फाइव ज़ा टेन और ज़ीरो, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू फाइव ज़ा टेन, टू वन ज़ा टू, राइट, वन और थ्री थर्टीन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन सेवन टू, एट ज़ा सिक्सटीन, वन फाइव। अब ये टू से तो कटेगा नहीं सर, लास्ट में फाइव है, इसको फाइव, थ्री से देखो, आ, इन सा, इन सारे डिजिट्स का आप सम करो। If sum of digits is divisible by three then that number is also divisible by three. तो सात और तीन दस, पंद्रह, अट्ठारह, तीन से कट जाएगा। Because sum of digit is eighteen, eighteen is divisible by three, then this is also divisible by three, right. तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, पाँच छः सात आठ नौ, ये भी थ्री से कट जाएगा। Sum of digits is also divisible by three over here. तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, टू टू थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, राइट, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री फोर ज़ा, थ्री से नहीं कटेगा भाई, अब पाँच छः सात आठ, ये कटेगा पाँच से, फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव। तो two into two into two, three into three into three, five into five into five. All right, आ रहा है समझ। Here two seven zero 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 can be express as two into two into two. इसको थोड़ा साइड कर देते हैं, two into two into two, three into three into three, all right, into five into five into five. ये हो गया प्राइम फैक्टराइजेशन। अब आप करेंगे ट्रिपलेट का ग्रुप, टू का क्यूब, थ्री का क्यूब और फाइव का cube, right, two seven zero zero zero. Clear. आपको फाइंड करना है क्यूब रूट। क्यूब रूट कैसे निकलेगा भाई? क्यूब रूट का सिंबल जो ये तीन का ग्रुप आया है, एक ले लीजिएगा, दो क्यूब का दो, तीन क्यूब का तीन, पांच क्यूब का पांच, इन तीनों की मल्टीप्लाई लास्ट स्टेप। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू ज़ा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी। ये देखिए भाई आंसर आ गया thirty. Hence hence cube root, cube root of under root twenty seven thousand is twenty seven thousand is thirty. देखिए शॉर्ट में भी आपको मैं कराऊंगा, आप इसको नोट कर लें पहले। अभी मैंने कुछ भी यहाँ पर नहीं, नया नहीं लगाया, बिल्कुल नॉर्मली किया है। अभी मैं आपको शॉर्ट में भी कराने वाला हूँ। ऐसे क्वेश्चंस आपने किए होंगे कि वॉल्यूम दे दिया है क्यूब का और एज पूछी है। अगर क्यूब, कोई क्यूब आपके पास है थ्री डी सॉलिड फिगर, उसका वॉल्यूम ये हो तो एज, वॉल्यूम ये है तो एज क्या आ जाएगी फोर, वॉल्यूम ये है तो एज क्या आ जाएगी एट, क्योंकि वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है साइड क्यूब, साइड मतलब एज क्यूब, ठीक। और अगर वॉल्यूम ये है तो इसकी एज क्या होगी थर्टी। ऐसे क्वेश्चंस आपने पहले भी किए हैं, अगर किए हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वॉल्यूम ऑफ क्यूब में यही यूज़ होता है। Note it down quickly students, इसको आप नोट कर लें। अभी मैं आपको एक बार फिर से ये कराने वाला हूँ, एक बार फिर से मैं आपको ये कराऊंगा और ये मैं आपको कराऊंगा स्टूडेंट्स दूसरी अप्रोच से, शॉर्ट में।
कैसे करेंगे शॉर्ट में, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। ओके स्टूडेंट्स, देखिए ध्यान से, आ, ऐसा आपको करना नहीं है क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है फैक्टराइजेशन मेथड। देखिए भाई कितना इजी हो जाएगा, 27,000, राइट। आप इसको लिख सकते हो 27 इंटू वन थाउजेंड, यस और नो। 27 को आप लिख सकते हो 3 का क्यूब, 1000 को लिख सकते हो आप 10 का क्यूब, राइट। ये आ गया आपका आंसर, अंडर रूट 3 इंटू टेन, ये हो गया भाई आपका 30। ऑल राइट, है ना आसान? चलिए नोट कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत इजीली आप इसको कर सकते हैं। नोट कर लीजिएगा जल्दी से स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं लास्ट पार्ट, फोर्थ पार्ट देख लेते हैं क्विकली। फोर्थ पार्ट देख लेते हैं जल्दी से। आई होप आपको तरीका समझ में आ गए हैं सारे। 15625, क्या करना है इसका, करना है क्यूब रूट फाइंड करना है। सबसे पहले करेंगे प्राइम फैक्टराइजेशन, 15625। तो आ, सम ऑफ डिजिट्स करके देखिए 3 से डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा है। 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 और 5 19 नहीं होगा, 5 से तो हो ही जाएगा, लास्ट में 5 है। 5 3 ज़ा 15, 5 1 ज़ा 5, 1 और 2 5 2 ज़ा 10 एंड 5 5 ज़ा 25। फिर 5 से हो जाएगा 5 6 ज़ा 30, 1 और 2 12, 5 2 ज़ा 10, 2 और 5 25, 5 5 ज़ा 25, 5 1 ज़ा 5, 5 1 ज़ा 5 एंड 1 और 2 5, 1 और 2 12। ऑल राइट स्टूडेंट्स, कितना हो गया ये, 5 2 ज़ा 10, 5 5 ज़ा 25, 5 25, 5 5 5 1। ऑल राइट, ये आ गया आपका आंसर 15625 इक्वल टू 5 into 5 into 5, 5 into 5 into 5, right. तीन का पे, तीन का ग्रुप, तीन का group, triplet, right. 5 cube into 5 cube, और ये आ गया भाई आपका आंसर। क्यूब रूट, अभी तो स्क्वायर रूट है, यहाँ 3 दिखाओ, क्यूब रूट 5, तीन का एक, तीन का एक, 25, right. Hence cube root of 15625, 15625, 15625 equal to 5 5 the 25। ये आ गया आंसर स्टूडेंट्स। अब आप जल्दी से मुझे बताइए, अगर कोई नंबर है और वो क्यूब रूट नहीं है तो किस नंबर कैसे उसको क्यूब रूट बनाएंगे, राइट। आपके पास दो मेथड है, कोई नंबर है वो क्यूब रूट नहीं है तो उसकी मल्टीप्लाई किस नंबर से करें जो क्यूब रूट बन जाए, और उसकी डिवाइड किस नंबर से करें जो क्यूब रूट बन जाए। ये कैसे करते हैं पूरा प्रोसेस आप मुझे कमेंट करके बताना। पिछले वाले एक्सरसाइज के ये क्वेश्चन है और ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आते हैं। पिछली वाली एक्सरसाइज में जो क्वेश्चन मैंने कराए हैं वो एग्जाम में आते हैं। बहुत छोटा सा चैप्टर है, इस चैप्टर में बस दो ही तीन तरह के क्वेश्चन है। पहला, क्यूब कैसे फाइंड करें, क्यूब रूट कैसे फाइंड करें, राइट। और दूसरा, इस नंबर की इस नंबर की किस नंबर से मल्टीप्लाई करें जो ये क्यूब रूट बन जाए, इस नंबर की किस नंबर से डिवाइड करें जो ये क्यूब रूट बन जाए। दैट्स इट. आई होप आपको ये बात समझ में आ गई है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये था लास्ट पार्ट, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और फिर हम करते हैं सेशन को वाइंड अप। ओके स्टूडेंट्स, तो thank you so much all of you for watching me and Magnet Brains. ये हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। जी हाँ, एक ही क्वेश्चन था। अब हम करेंगे एक्सरसाइज, और वो एक्सरसाइज जो है अगली वाली, वो लास्ट एक्सरसाइज है, सिर्फ दो ही एक्सरसाइज है, उसमें भी बहुत छोटे छोटे से क्वेश्चन हैं, दो ही क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सरसाइज टू करके इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे। Thank you so much all of you for watching me and Magnet Brains with your happy and smiling faces. I am Saalik, your maths educator. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till that bye bye. But जाने से पहले let me tell you about Magnet Brains. Magnet Brains अकेला इकलौता सा प्लेटफॉर्म जो प्रोवाइड कर रहा है हाई क्वालिटी एजुकेशन। यहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक सभी क्लासेस के सभी सब्जेक्ट कोर्सेज सेट मिल जाते हैं बिल्कुल फ्री में। हर कोर्स सेट में आपको मिलते हैं conceptual videos, NCERT questions, daily practice problems, most important questions, multiple choice questions, और आपको मिलते हैं लाइव सेशंस बिल्कुल फ्री में, जहां पर आप रियल टाइम में रियल टीचर से अपने डाउट डिस्कस कर सकते हो बिल्कुल फ्री। सब कुछ अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे सारे प्लेटफॉर्म पर, हमारी वेबसाइट पर, हमारी ऐप पर और हमारे यूट्यूब के चैनल पर, सारे बोर्ड्स के लिए। स्टूडेंट्स जो हिंदी मीडियम वाले बोर्ड हैं, ये वाले CBSE Hindi medium, UP board, Bihar board, MP board, ये आपको मिलेंगे। ये सारा कॉन्सेप्ट आपको मिलेगा हमारे दूसरे चैनल पर। दूसरे चैनल का नाम है Magnet Brains Hindi Medium. Magnet Brains Hindi Medium नाम है दूसरे चैनल का। सर्च करिएगा, हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ आपको सब कुछ मिल रहा है बहुत सारे प्लेटफॉर्म पर। वेबसाइट पर www.magnetbrains.com website है, वहाँ पर नोट्स भी अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है भाई, क्लिक करिए, पहुंच जाइए वेबसाइट पर, ग्रैब कर लीजिएगा नोट्स। शानदार नोट्स आपका वेट कर रहे हैं वेबसाइट पर। ओके स्टूडेंट्स, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो करना ज़रूर। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों में, सारे रिश्तेदारों में, दोस्तों में शेयर कर दो, जो भी पढ़ना चाहते हैं, पढ़ रहे हैं उनको भेज दो भाई। और हमें फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, टेलीग्राम पर सब जगह अपन छाए हुए हैं। हमारा पेज आपको सब जगह मिलेगा Magnet Brains का, और ऐप भी है भाई सेम नेम से, इस लोगों के साथ आपको ऐप भी मिल जाएगी प्ले स्टोर पर। और ऐप का इंटरफेस ये रहा, सारा कंटेंट आप कंज्यूम कर सकते हो, नोट्स को भी ग्रैब कर सकते हो ऐप के थ्रू, और मेरा भी पूरा सिलेबस हो चुका है, प्लेलिस्ट में जाइएगा और आप पढ़ सकते हैं भाई कोई सा भी टॉपिक, कोई सा भी टॉपिक, कोई सा भी टॉपिक के साथ साथ कोई भी चैप्टर फुल सिलेबस में करा चुका हूँ। One shot revision, quick revision, MCQs, MIQs, objective, subjective, conceptual videos, NCERT solution, सब कुछ दे चुका हूँ। जाइए प्लेलिस्ट में और पढ़ लीजिएगा, मजे करिएगा। Thank you so much all of you, it's time to say good bye. I am Saalik your maths educator. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में होगा एक्सरसाइज 2 और हो जाएगा chapter finish, cube and cube roots खलास। Till that bye bye, be happy, keep learning, keep growing, keep exploring. Wish you very best of luck for your exams. Keep watching, keep subscribing, keep smiling, be healthy, be fit. Wish you very best of luck.